इडिया टीवी आपकी आवाज इसे पहले शाह कमीशन उनकी स्पारश अलग थी देखा जाया तो शाह कमीशन की स्पारश थी के चंडिगड उस समय खरड तशीर का हिसा था हिंदि भाशी एरिया था और ये तशीर 81% हिंदी बोलने वाले लोग यां थे उस समय उन्होंने एक स्पारिश की थी कि खरड़ तसील में पंजाबी स्पीकिंग गाउं वो पंजाब में जाने चाहिए हिंदी स्पीकिंग गाउं हरियना में जाने चाहिए और चंडीगर को जो है हरियना में बिलाना चाहिए बाद में हिंद्रगंदी अकॉर्ड उन्होंने का कुछ गाउं हिंदी भाशी वो तो हरियना में चले जाएं लेकिन चंडिगर को पंजाब को देना चाहिए इससे पहले एक कैबिनेट मेटिंग होई केंद्र की उसमें इसका कोई लेक नहीं था वेलके चंडिगर जो है वो केंद्रिय शाशित प्रदेश यूटी इस नाते से रहेगा और उसका कंट्रोल जो है केंद्र सरकार वो देखेगी तो इस प्रकार से अलग-लग स्टेंड उस समय के ये भ्रहम की स्थिति पैदा हुई और वो चीज बाद में फिर सुप्रीम कोट में गई है और सुप्रीम कोट में नक्यवल चंडिगर का विश है बलके पानी का विश है S.O.I.L. का मुद्दा क्योंकि S.O.I.L. पर भी कई परकार के निर्णे आए और उन सम निर्णों में एक उलजन पैदा हुई सुप्रीम कोट में 2002 का फैसला है कि S.O.I.L. से जो पानी है उस पानी का अधिकार हरियना का जो हरियना को मिलना चाहिए S.O.I.L. की खुदा ही होनी चाहिए Execution Order 2003 में आया सुप्रीम कोट का सुप्रीम कोट के Execution Order में लिखा गया कि आप लोग यानि CPWD के अंदर सरकार चार मेने के अंदर-अंदर इस पर काम शुरू कराए इस बीच में पंजाब ने एक और Controversial Act पारित कर दिया था जिसमें ये पानी का जो हिसा है या जो Order है उसको निरस्ट करने का काम किया जो कि Illegal था लेकिन Illegal Act के होने के बावजूद भी उस समय जो प्रेजिदेंश प्रेजिदेंशल रेफरेंस के लिए भेजा गया तो प्रेजिदेंट साब को रिजेक्ट करना चाहिए था उन्होंने उसको सुप्रीम कोड में भेज दिया और दोजार चार से दोजार सोला तक बारा साल तक ये लटका रहा दोजार सोला में हमने आने के बाद अर्ली हरिंग का प्रोसेश शुरू कराया और सुप्रीम कोड ने हमरे उस के उपर मोहर लगाई उनका जो एक्ट है पंजाब का दोजार चार का उसको निरस्त किया और पानी का जो अधिकार हमारा हरियाना का वो बादस्तूर जारी रहा चुकि एग्जेकुशन ओर्डर वो 2003 का हो चुका था वो टाइम बाउंड हो गया उसके बाद यही एक विचार कानून विदों ने बताया कि एक बात दुबारा से उसका एग्जेकुशन ओर्डर यह लेना पड़ेगा हम सुप्रीम कोड में गए हैं लेकिन सुप्रीम कोड ने अभी तक उसका फैसला नहीं किया है सुप्रीम कोड का मत यही है कि पंजाब हरियाना के इंदर सरायर मिल करके आपसी समझोते से और इसको एक्जेकुट कराएं अब चुके आपसी समझोते की कोई बात बनी नहीं है दोनों सीम्स का भी बैठने का हमने प्रतन किया कि कि सरी के से मान जाएं इसको पूरा करने के लिए लेकिन पंजाब की और से को रिस्पॉंस नहीं है और जब पंजाब की और से रिस्पॉंस नहीं है तो अब हम केंदर को लिखने वाले हैं कि आपसी बातचीत का कोई उसमें अर्थ नहीं निकल रहा है बलके सुप्रीम कोड को सुप्रीम कोट उसका निरने करें एग्जिक्विशन का वो एग्जिशन जिसके जिम्हें लगाएंगे वो केंदर सरकार के जिम्हें लगाएं किसी संस्था के जिम्हें लगाएं पंजाब सरकार के जिम्हें लगाएं हरियाना सरकार तो जो कोई हमारी टेल्टरी नहीं है इस इसकी भी हमने उसमें डिमांड रखी है कि चंडीगड का हमारा जो अधिकार है तो उसमें सुप्रीम कोर्ड हाई कोर्ट भी हमारा अलग से या स्थापित हो इसकी मांग भी हमने उस रेजुलिशन में की है सुझाव आया कुछ लोगों का लेकिन यह जो के अधालती काम है इसलिए जुडिश्री के लोग या जो हमारे एड़ोकेट्स हैं एजी साहब या बाकी से प्रावर्श करेंगे कि क्या 2002 का एक्ट जिसमें हर्याना को पानी के डिक्री हो चुकी है उसके अधार पर वो किया जा कारती केंद्र में और उस समय चोंके वह चार मिने छे मिने का जो टाइम दिया था वह निकल चुका है तो अब यह दोनों अलग लग राये हैं कि उस समय का कंटेम्ट इसलिए श्याद लागू होगा कि नहीं होगा क्योंकि वह विवाद है खड़ा हुआ और कूल जहना नहीं चाहते हैं यह साना हो कि हम कंटेम्ट की बात करके और फिर यह विश्य उलग जाए और एक के बाद एक समय लगता चला जाए जिसमें जल्दी होगा हमारा काम जो एस वायल का निर्मान का जो काम है जल्दी जल्दी पूरा हो इस बात को ध्यान पर रख करक और ऐसा है सुनिये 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 इसका जो प्रारम में शायद आप लोगोंने जो वेबसाइट पर देखा होगा उसका उल्लेक कर रहे होंगे जो बाद में उसको त्यार करके और मैंने जो पढ़ा है और पढ़ने के बाद जिसको पास किया गया है उसकी कॉपी कि हमें मिली है वो कौपी रप्राप्त कर ले उसमें सपस्थ हमने लिखा है कि कौपी कौन सी नया वाले के है तो दे तो जो नया हमने resolution पास किया है उसके अंदर सपस्थ लिखा है कि हरियाना के अपर हरियाना का कंडी-gar के उपर पुरा दिकार है जो पंजाब का लिखा है उसमें हमने लिखा यह हरियाना के लोगों को स्विकारे नहीं है हरियाना ने राजनेती खेतर चंडीगड पर अपना अधिकार लगतर बरकरार रखा है इसके लावा इस सदन ने इससे पहले भी समयधानिक प्रावधानों के अनुसार चंडीगड में हरियाना राजनेती लिए एक अलग उच्छे नयाले के लिए प्रसाव परित किया है सब लेका है हरियाना के लोगों को स्विकारे नहीं है हरियाना ने राजधानी खेतर चंडीगड पर अपना अधिकार लगतर बरकरा रखा है लिए उनके दूइधा सब नजर आ रही है पंजाब ने कोई परस्ताव परित किया हरियाना में जो उनके पर भारी है गुपता जी क्या ना हम सुशिल गुपता वो उसके ओपर अलग से अपना स्टेंड लिए हैं और वो कहते हैं कि अलग अलग राजियों को अपने अपने राजा के साब से कहने का अधिकार है और उनके जो बुखिया है अर्विंद के जिरवाल इसके बारे में कुछ बोल न गुपता बारे में कैप्टन साब से क्योंकि उस समय तो 2016 में कैप्टन सावी थे एक मीटिंग हमारी हुई भी जो हमारे केंद्रिय जल संसादन मंत्री हैं शेखावत जी उन्होंने एक मीटिंग बुलाई भी थी लेकिन उसके बाद उन्होंने कहा कि हम आपसमें बैठकर के बात करेंगे उस मीटिंग के बाद फिर चोंकि सुप्रीम कोड नहीं कहा था कि मुख्यमति आपसमें मिलकर के बैठकर के रास्ता निकाले उस मीटिंग के बाद चोंकि उस दिन वह पस्तित नहीं हुए थे वीडियो कॉन्फरेंस से वह साथ जुड़े थे ऑंलाइन मैं खुड़े चलने के बाद नों कहा कि हम आपसे बादें से बाद के बाद करेंगे लिकिन उस के बाद मने बार बार समपर्क या कभी उनुने उक्तर नहीं दिया अbbकि कोःड का समय था कोःड़ के समय में बहुत ज्यादा इस मीश्य को आगी हम पसूभी नहीं कर पा अब चुनाव खत्म होते ही इस प्रकार से चार दिन के बाद ही इसको मुद्दा बनाएंगे इसका भी समझ से परे है इसलिए क्यों इन्होंने इस मुद्दे को खड़ा किया है किस लाब के लिए किया है या किसी दबाव में किया है या उन से पता लगेगा तर पता लगेगा वो भी हमने इस resolution में लिखा है कि जो ये निरंतर लगातार संख्या अमारी जो अधिकारियों की प्रसाशने का अधिकारियों को कम हो रही है इसको भी बाहल किया जाए जैसे पहले 60-40 की रेशो थी उसी रेशो में अधिकारियों को रखा जाए लग लग मत है आज तो स्तिती यह है कि वर्तवान में उनका जो रुजरुशन है उसके ओपर कोई धान न दिया जाए कि चंडिगर आज ही उनको दे दिया जाए अब चूंके शुरू से लेके अब तक 1966 जब से पुनर गठन हुआ है पंजाब राजे का तब से लेकर के अलग परदेश अलग उनकी राजधानी कई शर्तें कई आयों कई कमिशन वो बैठे हैं अगर इस परकार का कोई विशह भी आएगा तो नए सरे से आपस में बैठ करके आएगा एक दुसरे के खिलाफ रेजुलोशन पारित करके ये विशह नहीं हलोने वाला अगर ऐसा कोई समझ पहले से पहले से जब पुनरगठ हुआ है उसी समय से सिक्स्टी फटी के जो प्रसाशनी के दिकारी वो लगते चले आए हैं अब वो कोई लिखित है या केवल एक परंपरा है यह विचार करने की बात हो सकती है लेकिन अभी तक यह स्थितिय थी अब धिरे दिरे उसमें य